Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शकरकंदी की चाट की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे हम सर्दियों के मौसम में बहुत ही ज़्यादा खाते हैं और ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो यहाँ मैंने चार से पाँच शकरकंदी ली है, जिसे मैंने पानी से अच्छे से वॉश करके पहले ही रख लिया था। अब यहाँ मैं इस पर रिफाइंड ऑयल से ग्रीसिंग करूँगी। आप चाहे तो इसमें घी का यूज़ भी कर सकते हैं। तो सारी शकरकंदियों को हमें अच्छे से ग्रीस कर लेना है, जिससे कि जब ये भुन जाए तो इसका छिलका आसानी से उतर जाए। यहाँ मैं शकरकंदी को रोस्ट करने के लिए सिल्वर फॉइल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ हमें शकरकंदी के साइज़ के अकॉर्डिंग सिल्वर फॉइल लेनी है और इसे हमें अच्छे से पैक कर लेना है। इसी तरह से हम अपनी सारी शकरकंदियों को पैक कर लेंगे। शकरकंदियों को हम सिल्वर फॉइल में इसलिए पैक करते हैं जिससे कि जब हमारी शकरकंदी रोस्ट हो तो ये जले नहीं। अब मैं यहाँ पे दूसरी शकरकंदी को पैक कर लूँगी। तो सारी शकरकंदियों को हमें सिल्वर फॉइल में इसी तरह से अच्छे से कवर कर लेना है। ये देखिए सारी शकरकंदियाँ कवर हो गई हैं। अब यहाँ मैंने एक केक टिन लिया है। आप चाहें तो ट्रे या प्लेट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो शकरकंदियों को अब हम इसमें रख देंगे। अब यहाँ मैंने एक कढ़ाई ली है। तो शकरकंदियों को रोस्ट करने के लिए मैं नमक का यूज़ कर रही हूँ। ये नमक को मैं दो तीन बार इस्तेमाल कर चुकी हूँ, इसलिए इसका कलर चेंज हो गया है। और इसमें मैं शकरकंदियों को अच्छे से रखकर पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढककर रख दूँगी। हमें गैस का फ्लेम एकदम लो ही रखना है। पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। देखिए शकरकंदियों को अब हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ मैं एक नाइफ़ की सहायता से चेक कर रही हूँ। सारी शकरकंदियाँ हमारी अच्छे से भुन चुकी हैं। तो अब हम शकरकंदियों को एक ट्रे में निकाल लेते हैं। अगर हम शकरकंदियों को डायरेक्ट सॉल्ट में रोस्ट करते हैं तो हमें इसे बार-बार चेक करना पड़ता है और बार-बार पलटना पड़ता है, इसलिए मैंने यहाँ पे केक टिन का इस्तेमाल किया था। ये देखिए अब हम शकरकंदियों को खोल के इसका छिलका उतारेंगे। तो जैसे हमने इसमें ऑयल लगा लिया था तो इसका छिलका बहुत ही आसानी से उतर जाएगा। देखिए सारी शकरकंदी हमारी कितनी अच्छे से भुन चुकी हैं। तो अब हम इसे छील लेंगे। सारी शकरकंदी हमारी बहुत ही अच्छे से रोस्ट हुई हैं, कहीं से भी ये जली हुई नहीं है। तो सारी शकरकंदियों को यहाँ मैंने छील लिया है। अब मैं यहाँ इनको कट करूँगी। यहाँ मैं इन्हें मीडियम साइज में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग इसे बड़ा या छोटा काट सकते हैं। तो ये देखिए मैंने सारी शकरकंदियों को कट कर लिया है। अब हम शकरकंदी की चाट बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने इन पीसेस को एक बाउल में रख लिया है। अब यहाँ मैं दो चम्मच के करीब लेमन जूस ऐड करूँगी।
यहाँ मैंने दो चम्मच लेमन जूस ऐड कर दिया है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें डालिएगा। तो यहाँ मैं नमक ऐड कर रही हूँ। अब यहाँ मैंने रेड चिली पाउडर लिया है, इसको भी हम अच्छे से इसमें फैलाते हुए डाल देंगे। रेड चिली पाउडर भी आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने आधी छोटी चम्मच के करीब चाट मसाला ऐड किया है और यहाँ मैंने ऑरिगेनो लिया है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा बनता है। इसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ मैंने बारीक कटी हुई हरी धनिया ली है, इसको हम ऊपर से गार्निशिंग के लिए डालेंगे। ये गर्मा गर्म शकरकंदी की चाट बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।